आज का जो लेख है जो समभोते कल कुछ अकबारों में प्रकाशित होगा अब इनकी अकबारों में प्रकाशित होगा ये नहीं में बता पाऊंगा लेकिन आज मैंने दो लेख हैं जो कल महला दिवस हैं आठ मार्च को अंतराश्टी महला दिवस होता है तो कुछ ऐसे उसर आते हैं वैसे को मैं आठ मार्च को जनरली सेमिनार रखा करता था लेकिन फुरा दोर भारत पाकिस्तान का और ये तमाम चीजे थी और कुछ ऐसी अपनी भी मतलब काम ऐसे थे आप लोगों के इंटर्व्यू का तयारी कराना ग्लास लेना तो वह बन नहीं वाया लेकिन दो लेख हमने इस पर लिखा है और वो लेख मैं पढ़ रहा हूं एक लेख है आधी दुनिया की सैक्षणिक इस्तिति आधी दुनिया का यहां मतलब है कि दुनिया दो लोग दो वर्गों से बनी है एक इस्त्री है एक पुरूश है और यह मैं अपवाड रहा हूं बहुत सारे तथ्यस में हैं और इसका लेक का प्रसंग है वो बेसिकली हमने यह देखने की कोशिश किये है कि देखिए आज हाल बनी के सरता हुआ करती तब हैं हमारा देश हमारा ही देश था अलबता हम विसिक शत्ता थी वर्ट देश तो हमारा ही था और जो लोग यहां पे थे चाहिस्त्री या पुरुश वह हमारे ही लोग हुआ करते थे तो क्या इस्थिती थी उस नमएकि सिख्षा व्यवस्ता की उसी को लेकर कि ये लेक हमने लिखा है। जरह इसको आप लोग गवर से सुनिये और देखिए कि क्या कुछ ग्यान आपका बढ़तवार हाई कि नहीं। शिक्षा या सोथ तब पूर्ण नहीं हो सकता। यानि कि मैं यहां पर थोड़ा सा फिर से ले रहा हूं। शिक्षा या सोथ तब तक पूर्ण नहीं हो सकता। जब तक सामुदाइक सेवा और सामुदाइक जिम्यदारी से नहीं सिक्ष ना हो। ठीक उसी भाती साइक्षनिक दुनिया तब तक पूरी नहीं कही जा सकती। जब तक इस्त्री सिक्षा की भूमिका पूरुस की भादी सुद्रण नहीं हो जाती है। आज यह सिद्ध हो चुका है कि अर्जित ग्यान का लाग कहीं अधिक मूली युक्त है। समाज के दोनों हिस्से ये जिसमें बराबरी की सिर्कत करते हैं तो लाग भी चौग नहीं हो सकता है। देखा जाए तो उन्नीश्मी सदी की कोशिशों नारी सिक्षा का उस्सावर्धन बनाया। इस सदी के अंत तक देश में कुल 12 पॉलेच आप ध्यान रखियेगा। इस सदी के अंत तक देश में कुल 12 कॉलेच, 466 स्कूल और 5628 प्राइमरी स्कूल लड़कियों के लिए थे। ये पहुती रिसर्च ओर्येंटर डेटा हो गया आपके पास। थे जब की छात्राओं की संध्या साड़े चार लाग के आसपास थी। अपनिवेसिक काल के उन दिनों में जब बाल बिवा सतीप्रथा जैसी गुराईयां व्याप्त थी। और समाज भी रूड़िवादी परंपराओं से जकड़ा था। बावजूद इसके राजा राम मोहन राय आपने सुना होगा जिन्होंने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। राजा राम मोहन राय तथा इस्वर्चंद विद्या सागर जैसे दिहास मुर्षों नारी उत्थान को लेकर समाज और सिक्षा दोनों हिस्सों में काम किया। नतीजे के तोर पर नारियां उच्च सिक्षा की ओर न के वला ग्रसर हुई बलकि देश में सैक्षणिक लिंग भेद वासमानता को भी राहत मिली। हलाकि मुस्लिम छात्राओं का आभाव उन दिनों बाग को भी वरगराया था। 22 कस्तर पर 19 सदी के उस दोर में इंग्लैंड फ्रांस ता जर्मनी में लड़कियों के लिए अनेक कॉलेज खुल चुके थे। और कोशिस की जा रही थी कि नारी सिक्षा भी समस्त साखाओं में दी जाए। 20 सदी के पुर्वार्द में यह आधार बिंदु तैं हो चुका था कि पूर्वत साइक्षनिक व्यवस्ताओं के चलते यह सदी नारी सिक्षा के छेत्र में अत्रिक्त वजनदार सित्ध होगी। कि ऐसा अनुमान 19 सदी से लग चुका था जो सामाज सुधार हुआ था चैसाती प्रथा की बात वाल विवात उससे भी एक आइडिया डॉलप हो चुका था सामाजिक जीवन के लिए यह रोटी कपड़ा मकान के बाद चौथी की यूप योगी है तो वह सिक्षा ही हो सकती ह सदी के दूसरे दसत में इस्त्री उच्ष सिक्षा के शेत्र में लेडी हार्डिंग कॉलेज से लेकर विश्विद्याले के स्थापना इस दिसा में उठाया गया बेहतरीन कदम था आजादी के दिन आते आते प्राइमरी कख्षाहों से लेकर विश्विद्याले आज में अ इन में तक्नीकी और वैवसाइक सिक्षा का भी मार्ग प्रसस्त हुआ। इस दोर तक संगीत और नित्त की विशेश प्रगति भी हो चुकी थी 1948 यानि देश आजाद हो चुका 1948-49 कि विश्विद्याले सिक्षा आयोग ने नारी सिक्षा के संबंध में कहा था कि नारी विचार तथा कार शेत्र में समानता प्रदर्शित कर चुकी है अब उसे नारी आदर्सों के अनकूल प्रिथक रूप से सिक्षा पर विचार करना चाहिए सुतंतरता के दस वरस के बाद शात्राओं की संख्या कुल 88 लाग के आसपास हो तुगनी कि और इनका प्रभाव प्रत्यक शेतर में दिखने लगा वर्दमान में इस्त्री सिक्षा सरकार समाज और संब्धान की कोशिशों के चलते कहीं अधिक उत्थान की और रहें नब्वे के तसक के बाद उदारी करण के चंते शिक्षा में भी जो अमूल चूल परिवर्थन हुआ उसमें एक बड़ा एक बड़ा हिस्सा नारी शेक्र को भी जाता है वास्तु इस्तिती यह भी है कि पूरुशिस्त्री समरूख सिक्षा के अंतरगत कई आयामों का जहारास्ता खुला है वहीं इस डर को भी नजर अंदाज नहीं किया जा सकता कि आपसी प्रतिस परधा भी बड़ी हड़ी ठीक है आज आर्थी कुदारवार ज्यान के प्रसार और तक्नीकी विकास के साथ संचार माध्यमों के चलते अर्थ और लक्ष दोनों बदल गये हैं इसी के अनुपात में सिक्षा और दक्षता का विकास भी बदलाव ले रहा है इसमें भी कोई दोराय नहीं कि तकनीकी विकास ने परंपरागत सिक्षा को पचाड़ दिया है और इस सच से भी किसी को गुरिज नहीं होगा कि परंपरागत सिक्षा में इस्त्रियों की भूमित आधिक रही है अब विकट इस्तिती यह है कि नारी से भरी आधि दुनिया मुखता भारत को सायक्षणिक मुखिधारा में पूरी कूबत के साथ कैसे जोड़ा जाए बदलती विस्तितियां यह आगाह कर रही है कि पुराने ढर्रे अर्थहीन और अप्रासांगिक हो रहे हैं और इसका सबसे ज़्यादा चोट इस्त्री सिक्षा पर होगा यह जब विज्यान के उप्थान और बढ़ुत्री के चलते कई शमतकारी पुन्नती भी हुई है आखले बताते हैं 1947-1980 के बीच उच्च सिक्षा में इस्त्रीयों की संक्षा ठारा गुना बढ़ी है और अब तो इसमें और तेजी है कुल खुलने कुछ खलने वाली बात यह दी है कि अंतराश्टी अस्तर पर जो सिक्षा व्यवस्था है उससे देश पीछे यह थोड़ा समझ जाली बात है कि हम लोग आगे जा रहे हैं वर कहीं पर पीछे भी विश्विद्याला जिस सरोकार के साथ सिक्षा व्यवस्था को अनवरत बनाये हुए हैं उससे तो कभी-कभी ऐसा प्रतीत होता है कि संचित सुचना और ज्यान मात्र को ही यह भविस्थ की प्यूडियों में हस्तांतरीत करने में लगे हैं इससे पूरा काम तो नहीं होगा कैरियर के विकास मेस्त्रियों की शलांग आयामी हुई है पर इ बावजूद इसके आज पुत्री सिक्षा को लेकर पिता मतलब पुत्री की सिक्षा को लेकर पिता काफी सखरात्मत मेहसूस कर रहे हैं सब्सक्ति करन को लेकर संसे अभीबर करा रहा है सबसक्त हैं कि नहीं यह बात दूसरी होगा इसके पीछे बड़ी वज़े नारी शिक्षा ही है परनतों जिस भांति नारी शिक्षा और रोजगार को लेकर बहु आयामी दृष्टिकोंड का विकास हो रहा है अंदाजा है क सब्सक्ति करन की प्रक्रिया में सिक्षा की भूमिका के साथ साध्य और साधन की मौजूदगी भी जरूरी है साथी सामाजी कार्थिक विकास को भी नहीं भूला जा सकता है समाज के विकास में इस्त्री को आज कहीं से कम तर नहीं आता जाता मगर यह आज भी पूरी तरह क सब्सक्राइक किन्तु परंतु से परें नहीं है। 2011 की जनगरणा में निहित धार्मिक आपड़ों का खुलासा मोधी सरकारद्वारा हाल ही में किया गया था जिसे देख कर पता चलता है कि लिंगा नुपात की इस्थिती बेहत चिंता जनक है। सरवाधिक गौर करने वाली बात यह है कि सिख, हिंदू और मुस्लिम समधाय को इस अस्तर पर बेहत सचेत होने की आवश्यक्ता है। इसमें भी इस्तिती सबसे खराब सिखों की है। जहां 47 दस्वनों चार चार्च फिजदी महिलाएं हैं। जबकि हिंदू महिलाओं की संख्या 48.42 मैं महिलाओं की संख्या की बात कर रहा हूं। जो सिख में इतनी महिलाओं हैं। हिंदू में हैं 48.42 मुस्लिम महिलाओं 48.75 फिजदी हैं। केवल इसाई महिलाओं में इस्तिती ठीक ठाक और पक्ष में कहीं जा सकती है। देखा जाए तो इस्त्रीयों से जुड़ी दो समस्याओं में एक उनकी 25 के साथ सुरक्षा का है। दूसरे सिक्षा के साथ कैरियर और ससक्ती करान का है। यह रोचक है कि यह दोनों तभी पूरा हो सकता है। कि जब पूरुस मानसिक्ता कहीं अधिक उदार के साथ उन्हें आके बढ़ने वाली हो। हला कि बर्तमान में अब ऐसे आरोपों को खारिज होते हुए भी देखा जा सकता है। पढ़ा रहे हैं। क्योंकि इस्त्री सुरक्षा और सिक्षा को लेकर सामाजिक जागरुता तो लनात्म कही गुना बढ़ चुकी है। मानुविकास सूचकांग को तैयार करने की शुरुवात 1990 से किया जारा है। ठीक 5 वर्स बाद 1995 में जेंडर संबंदी सूचकांग का भी उद्भो देखा जा सकता है। जीवन प्रत्यासा आय और स्कूली नावंकर तथा बयस्क साक्षर्ता के आधार पर पुर्शों से तुलना किया जाए। तो आंकड़े इस बात का समर्थन करते हैं कि नारियों की स्थिती को लेकर अभी भी बहुत काम करना बाकी है। बिकास की राजनीत कितनी भी परवान क्यों नचड़ जाए। परिस्त्री सिक्षा और सुरक्षा आज भी महक्मों के लिए यक्ष प्रस्म बनेंगे। सुतर्द भारत से लेकर अब तक लिंगा नुपात काफी हद तक निरासा जना की रहा है। हलाकि साक्षार्ता के मामले में उत्रोत्तर ब्रद्धी हो रही है। बर्तमान मोदी सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आप तो याद होगा। पानी पत से इसकी सुरुवात किया गया था। और माधरी देख्षित उस मंच पे थी अगर आप लोगों फिल्मिस्टारियों से। बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ से लेकर कई ऐसे कारेक्रमों को वेक्सित करने का प्रयास किया है। जिससे की इस दिसा में और बढ़त मिल सके। फिर भी कई असरदार कारेक्रमों और परियूजनाओं को नवी करन के साथ लाने की जगें आगे भी बढ़ाने की बात रहेगी। साथ ही उनका क्रियानिमन भी समचित को जिससे की सैक्षिनिक दुनिया में नारी को और चौणा रास्ता मिल सके। यह आज का जो यह जो हमें पढ़ा है यह सिर्फ एक बताने के लिए है कि आप इसको समझें भूझें इसको सुनें समझें और थोड़ा सा ज्ञान पढ़ाएं और हो सकते इस वीडियो को सब्सक्राइब भी करें थैंकियो वेरी मैच